गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप तमाम दोस्तों का आपके अपने YouTube channel सक्सेस platform 2591 पे स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम polity के चैप्टर नंबर चार, जो कि rajya ke niti nirdeshak tatva एवं मौलिक कर्तव्य है, इस चैप्टर को हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। इससे पहले हम लोगों ने चैप्टर तीन कंप्लीट कर चुका है, एक दो तीन, जिसमें से तीसरा चैप्टर था मौलिक कर्तव्य। अगर आपने किसी भी वीडियो को मिस किया है, किसी भी क्लास को, तो आप इसी चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पे आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा आप इस वीडियो को जो कंप्लीट होगा, इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्रीवियस क्लास है उसके लिंक्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, वहाँ से आप इसे देख सकते हैं। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और साथ ही साथ इसे शेयर करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए बिना एक पल की देरी किए हुए चलते हैं polity के सेट नंबर यानी कि यह चैप्टर नंबर फोर की तरफ। पहला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस निम्नलिखित भाग में मौलिक कर्तव्य यानी कि fundamental duties इसका उल्लेख किया गया है। तो यह दोस्तों भाग जो है, भाग चार ए में इसका उल्लेख किया गया है मौलिक कर्तव्यों का, fundamental duties का। देखिए, भारतीय संविधान का जो भाग चार है उसके ए में मौलिक कर्तव्य यानी कि fundamental duties का उल्लेख किया गया है अथवा जिक्र किया गया है। और भाग चार का क जो है, जो कि अनुच्छेद इक्यावन का है, उसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था। तब जाके और इसकी संख्या क्या हो गई थी, ग्यारह हो गई थी। यानी कि वर्तमान में अगर हम बात करें तो मौलिक कर्तव्यों की संख्या जो है वह ग्यारह है। प्रश्न संख्या दो, भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांत को की जो संकल्पना है वह कहाँ से अंगीकार की गई है? यानी कि यह जो नीति निदेशक संबंधी जो सिद्धांत है वह किस देश के संविधान से लिया गया है, ऐसा भी प्रश्न है। तो दोनों बराबर है। यह दोस्तों आयरलैंड और स्पेन के संविधान से लिया गया है अथवा ग्रहण किया गया है। देखिए, राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत है अथवा तत्व है, उसका उल्लेख संविधान के भाग चार इसके अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में किया गया है। और यह वर्ष उन्नीस सौ सैंतीस में आयरलैंड के संविधान से उद्धत किया गया है या कह सकते हैं ग्रहण किया गया है। इसके अलावा कुछ प्रमुख नीति निदेशक सिद्धांत है, उससे संबंधित अनुच्छेद यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे कि अनुच्छेद सैंतीस, नीति निदेशक सिद्धांत को न्यायिक संरक्षण प्राप्त नहीं होता है। जो नीति निदेशक सिद्धांत है उसको न्यायिक संरक्षण प्राप्त नहीं है। अनुच्छेद चालीस जो है वह ग्राम पंचायतों के संगठन से संबंधित है अथवा ऐसा कहेंगे कि ग्राम पंचायत के संगठन की व्यवस्था करता है। इसके अलावा अनुच्छेद जो चौवालीस है वह नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता की व्यवस्था करता है। इसके अलावा 45 जो है, अनुच्छेद 45 वह बालपन, पूर्व देखभाल तथा छः वर्ष से कम आयु के बच्चों की शिक्षा की व्यवस्था करता है। अनुच्छेद 48 के द्वारा कृषि एवं पशुपालन का संगठन का व्यवस्था किया गया है अथवा उसका उल्लेख किया गया है, जिक्र किया गया है। और 48 ए जो है उसके द्वारा पर्यावरण संरक्षण एवं संवर्धन तथा साथ ही साथ वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा के बारे में इसका जानकारी प्रदान की गई है अथवा उल्लेख किया गया है। अनुच्छेद इक्यावन जो है वह अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन करने की व्यवस्था करता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राजकीय नीति के निदेशक सिद्धांत किसी न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किए जा सकते हैं? तो यह अनुच्छेद है दोस्तों सैंतीस। प्रश्न क्या कह रहा है उसको यहाँ पे समझें। जो राज्य का नीति निदेशक सिद्धांत है वह किसी न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किए जा सकते हैं। राज्य के नीति निदेशक तत्व का वर्णन जो है वह संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक में किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, भारत के संविधान में शामिल राजनीति के निदेशक सिद्धांत की अवधारणा किसके संविधान से ली गई है? तो दोस्तों यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। जैसा कि पिछले प्रश्न दो तीन प्रश्न में यह प्रश्न जो है बार बार दोहराया जा रहा है, क्योंकि यह चैप्टर भी इसी पे आधारित है तो यह प्रश्न बार बार आएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या छः, प्रश्न संख्या छः में कह रहा है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किए गए थे? तो इसे उन्नीस सौ छिहत्तर में किया गया था, जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था। इसी बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जो है वह मौलिक कर्तव्य यानी कि fundamental duties में संविधान में भाग चार क अनुच्छेद इक्यावन क को जोड़ा गया था। और यह जो है कुल दस मौलिक अधिकार जो थी वह कुल कुल मिला के दस fundamental duties हुआ करती थी। और जब जो छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो में जोड़ा गया तब जाके मौलिक कर्तव्यों की संख्या क्या हो गई, ग्यारह हो गई। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सात, संविधान के किस संशोधन से राजनीति के निदेशक सिद्धांतों को मौलिक अधिकारों पर प्रमुखता की स्थिति मिली? प्रश्न दोस्तों क्या कह रहा है कि संविधान का जो कौन सा संशोधन हुआ उसके द्वारा राजनीति के निदेशक सिद्धांत को मौलिक अधिकारों पर प्रमुखता की स्थिति मिली। तो यह दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन जब हुआ था उसके द्वारा, ठीक है। सर्वप्रथम सर्वप्रथम यानी कि सबसे पहले पच्चीसवें संविधान संशोधन के द्वारा नीति निदेशक तत्व को मूल अधिकार पर अभिभावी बनाया गया। इसके बाद बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा अनुच्छेद इकतीस ग में संशोधन कर भाग चार के सभी निदेशक तत्वों को मूल अधिकारों पर प्राथमिकता प्रदान किया गया। परंतु मिनर्वा मिल बनाम भारत संघ के मामले में इस उपबंध को असंवैधानिक घोषित कर दिया गया, क्योंकि उससे संविधान का जो मूलभूत ढांचा है वह क्या होता था, प्रभावित होता था अथवा नष्ट होता था। न्यायालय के द्वारा कहा गया कि भाग तीन तथा भाग चार के मध्य सामंजस्य संतुलन संविधान का आधारभूत क्या है, ढांचा है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, राजनीति के निम्न निदेशक सिद्धांत में से कौन सा जो है वह गांधीवादी दर्शन पर आधारित था? तो यह दोस्तों ग्राम पंचायत का आयोजन, जो कि राजनीतिक निदेशक के निम्न सिद्धांत में गांधीवादी दर्शन पर क्या था, आधारित एक ग्राम पंचायत का आयोजन था। गांधी जी के जो नैतिक दर्शन का प्रत्यक्ष प्रभाव जो है वह ग्राम पंचायत का गठन, ग्रामीण उद्योगों को बढ़ावा देना, मद्यपान निषेध पर था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, संविधान का कौन सा भाग राजनीति के निदेशक सिद्धांतों से संबंधित है? भाग चार में कई बार प्रश्न में आ चुका है, तो भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में राज्य के नीति निदेशक तत्व का जिक्र किया गया है, वर्णन किया गया है अथवा उल्लेख किया गया है, और इसे दोस्तों आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया है। ग्रेनविल ऑस्टिन ने, ग्रेनविल जो ऑस्टिन है, उन्होंने निदेशक तत्व और अधिकारों को संविधान की मूल आत्मा कहा है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दे उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा के अनुसार कर सकता है। प्रश्न को एक बार फिर से समझेंगे, हड़बड़ी की कोई बात नहीं है। और अगर दोस्तों मैं किसी भी क्वेश्चन को करा रहा हूं, अगर वो समझ में नहीं आया तो उसे क्या करें, स्किप करें, ठीक है। और स्किप अगर नहीं करना है तो क्या करेंगे, एक बार बैक चले जाए, उसमें समय वेस्ट नहीं करें। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो बैक करके दोबारा समझ ले, अन्यथा आगे बढ़ जाए, ठीक है। स्किप करने का मतलब थोड़ा सा आगे बढ़ा के देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन आराम से मैं समझा रहा हूँ, कोई भी टॉपिक आपका छूटेगा नहीं, गौर से इसे समझते रहेंगे। प्रश्न दोस्तों क्या कह रहा है कि संविधान सभा में को किसने यह स्टेटमेंट दिया था, किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दे उस चेक की तरह है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा के अनुसार करता है। तो यह कहा गया था के टी शाह के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत को कल्याणकारी राज्य घोषित करने से संबंधित है? तो यह अनुच्छेद उनचालीस है। भारतीय संविधान में अनुच्छेद उनचालीस में राज्य द्वारा अनुसरणीय नीति तत्व प्रस्तुत किए गए, जो भारत के कल्याणकारी राज्य घोषित करते हैं। प्रश्न संख्या बारह, भारतीय संविधान में राजनीति के निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? तो यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मौलिक कर्तव्य से संबंधित है? तो दोस्तों छत्तीस से लेकर कहाँ तक किया गया है? छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक, तो अनुच्छेद इक्यावन का है और ऑप्शन में क्या है? ऑप्शन नंबर बी है, तो यह हमारा आंसर हो जाएगा। जब छियासीवां यानी कि एट्टी सिक्स्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ था, संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो, तब मूल कर्तव्य यानी कि fundamental duties की संख्या बढ़कर क्या हो गई थी? ग्यारह हो गई थी। प्रश्न संख्या चौदह, निम्नलिखित में से कौन से राज्य के नीति निदेशक तत्व में शामिल है? कौन इसमें शामिल है दोस्तों? तो मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध जो है वह साथियों मौलिक अधिकार में किया गया है और यहाँ पे क्या पूछ रहा है? नीति निदेशक तत्व में, तो यह हमारा गलत हो जाएगा। दूसरा जो है वह मादक पेय और स्वास्थ्य के हानिकारक औषधियों, स्वास्थ्य के लिए जो हानिकारक औषधि है या औषधीय प्रयोजन से भिन्न है, उसके उपभोग पर क्या है? प्रतिबंध है। तो ऑप्शन दो हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह। उससे पहले यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, कह रहा है कि भारतीय संविधान का भाग तीन जो है उसका अनुच्छेद तेईस उसमें उल्लिखित है। कथन दो में राज्य के नीति निदेशक तत्व से संबंधित जिसका उल्लेख भारतीय संविधान के भाग चार के अनुच्छेद सैंतालीस में है, तो ऐसा कुछ खास नहीं है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा मूल कर्तव्य नहीं है? लोक चुनाव में मतदान करना, यह दोस्तों मूल कर्तव्य नहीं है, बल्कि वैज्ञानिक प्रवृत्ति विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, संविधान के प्रति निष्ठावान रहना, ये सब क्या है? फंडामेंटल राइट है। और लोक चुनाव में मतदान करना जो है वह दोस्तों fundamental duties नहीं है। ठीक है, संविधान के छियासीवें संविधान संशोधन जो हुआ था अधिनियम दो हज़ार दो, उसके द्वारा अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़ने के पश्चात संविधान में उल्लिखित मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह हो गई। इन मूल कर्तव्यों में लोक चुनाव में मतदान करना इसको शामिल नहीं किया गया। भारत में लोक चुनाव में मतदान करना वस्तुतः स्वैच्छिक कर्तव्य है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या सोलह, भारतीय संविधान में प्रतिष्ठापित राज्य की नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत निम्नलिखित प्रावधानों पर विचार करना है। अभी यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, कि भारतीय नागरिकों के लिए समान नागरिक सिविल संहिता सुरक्षित करना, ठीक है। दूसरा में दोस्तों ग्राम पंचायतों को संगठित करना, ठीक है। और तीसरा है ग्राम क्षेत्रों में कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहित करना। हालांकि प्रश्न को एक बार समझेंगे कह क्या रहा है कि भारतीय संविधान में जो प्रतिष्ठापित राज्य की जो नीति निदेशक तत्व है वह इसके अंतर्गत कौन से प्रावधान किया गया है उस पर विचार करना है। तो इसके अंतर्गत दोस्तों ग्राम पंचायतों को संगठित करना, साथ ही साथ ग्रामीण क्षेत्रों में कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित करना, तो यह दोनों हमारा सही हो जाएगा। ग्राम पंचायतों को गठित करना तथा ग्रामीण क्षेत्र में जो लघु एवं कुटीर उद्योग है उसको क्या करना है, बढ़ावा देना है, प्रोत्साहित करना है। वह गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत है, जो कि राज्य के नीति निदेशक तत्व में शामिल है या नीति नीति निदेशक तत्व का हिस्सा है। इस तरीके से अगर आप समझते हैं तो प्रश्न क्या होता है, आसान हो जाता है। किताबी भाषा तो रटना ही है, चूँकि इसमें जो दिया हुआ है जानकारी उसे हम पढ़ लेंगे और अपने हिसाब से अपने लैंग्वेज में जब आप इसे कोड करते हैं तब दोस्तों क्या होता है, आपकी तैयारी बेहतर होती है। तो जो लिखा हुआ है उसे हमें पढ़ना है चूँकि जानकारी है, और उसके बाद अपने लैंग्वेज में अपने भाषा में उसे शामिल कर लेना है या अपना कुछ अलग से कोई भाषा उसमें अलग से अपने हिसाब से उसे ऐड कर देना है। जैसे कि भारतीय संविधान के द्वारा प्रदत्त नागरिकों के मूल कर्तव्य में निम्नलिखित में से क्या है, fundamental duties के बारे में कह रहा है कि इसमें से क्या होगा। तो देखिए, मिश्रित संस्कृति की समृद्ध विरासत की रक्षा करना है। मान लीजिए बहुत सारे अगर हमारे क्या है विश्व विरासत है, ठीक है, जैसे मान लीजिए सार्वजनिक संपत्ति है, तो उस सब की रक्षा करना हमारा क्या है दोस्तों, कर्तव्य है। हमें बहुत सारे मौलिक अधिकार मिले हैं तो मौलिक कर्तव्य भी हम हमारे पास है, तो हमारा पहला यहाँ से सही हो जाएगा। दूसरा है सामाजिक अन्याय से कमज़ोर वर्गों की रक्षा करना है। तो वैसे तो दोस्तों यह कर्तव्य में आएगा, ठीक है, यह व्यवहारिकता के अंतर्गत आएगा, लेकिन यह मौलिक कर्तव्य में नहीं आएगा। तीसरा है वैज्ञानिक मनोदशा और खोज की भावना का विकास करना, तो यह तीसरा भी आएगा। साथ ही साथ चौथा भी आएगा, जैसे लिखा हुआ है कि व्यक्तिगत और सामूहिक क्रियाकलाप के सभी क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए प्रयत्न करना। तो एक, तीन और चार हमारा सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या अट्ठारह, भारत के संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा देश के शासन के लिए आधारभूत है? कौन सा है दोस्तों? तो यह है राज्य के नीति निदेशक नीति निदेशक तत्व। देश के शासन के लिए भारत के संविधान के अनुसार नीति और कानून बनाते समय राज्य के नीति के निदेशक तत्व को ही आधार बनाया जाता है। इसी नीति का लक्ष्य है देश में आर्थिक और सामाजिक परिवेश इस भांति हो, इस तरीके से हो जिसमें हर नागरिक एक अच्छी ज़िंदगी जी सके। राज्य के नीति निदेशक तत्व सरकार पर कड़ी नज़र रखने का काम करता है और यह नागरिकों के हाथों दिए हुए मापदंड का एक आधार है या एक मापदंड भी है, जो सरकार के कार्यकलापों का क्या करता है, नाप तोल रखता है या उसका क्या करता है, एक डाटा रखता है, आकलन करता है, ऐसा आप कह सकते हैं। भारत के संविधान में अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा की अभिवृद्धि का उल्लेख कहाँ किया गया है? तो यह दोस्तों राज्य के नीति के निदेशक तत्व में कहा किया गया है। संविधान का अनुच्छेद इक्यावन है, उसमें नीति निर्देशक सिद्धांत का उल्लेख है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय शांति तथा सुरक्षा को बढ़ावा देता है तथा दो या दो से अधिक राष्ट्रों के मध्य सम्मानित संबंधों में वृद्धि करता है। अंतर्राष्ट्रीय कानून व संधि दायित्व के प्रति सम्मान को बढ़ावा प्रदान करता है और यह मध्यस्थता द्वारा अंतर्राष्ट्रीय विवादों का निपटारा करने में सहयोगी होता है अथवा सहायक होता है। प्रश्न संख्या 20, भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, यह उपबंध किसमें किया गया है? तो दोस्तों पूछा गया कि इसका जिक्र कहाँ पे किया गया है, तो यह दोस्तों मूल कर्तव्य यानी कि fundamental duties के अंतर्गत इसका उल्लेख किया गया है अथवा जिक्र किया गया है। कह रहा है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखे, यह उपबंध मूल कर्तव्य में किया गया है। भारतीय संविधान के भाग चार क के अनुच्छेद इक्यावन क के अनुसार भारत के प्रत्येक नागरिक का मूल कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे तथा उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का क्या करे दोस्तों, आदर करे। साथ ही साथ स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो उच्च आदर्श हैं उसको अपने हृदय में संजोए रखे। इस प्रश्न को दोस्तों गौर से देखिएगा, बहुत ही अच्छा अच्छा पॉइंट दिया हुआ है जो एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से आपकी क्या करेगी, समझ को बेहतर करेगी। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें, राष्ट्र की रक्षा करें और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा के सेवा करें अथवा सेवा के लिए तैयार भी रहें। ऐसा भी भारत के सभी लोगों में समरसता और मातृत्व की भावना का विकास करें जो धर्म, भाषा और क्षेत्र या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो तथा ऐसी प्रथाओं का त्याग करें जो स्त्री सम्मान के विरुद्ध हो। सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिरक्षण करें। प्राकृतिक पर्यावरण को जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति जो है वह दया की भावना रखे, यानी कि दया भाव रखे। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे। सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करे तथा हिंसा से दूर रहे। और व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्र में उत्कृष्टता की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करना चाहिए, जिसमें राष्ट्र क्या हो, निरंतर बढ़ते हुए उपलब्धियों की उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले।
यह सभी बातें राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अंतर्गत कहा गया है। आपके मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत यह दोस्तों शामिल है, ठीक है। और 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चे के माता-पिता और प्रतिपाल्य के संरक्षक उन्हें शिक्षा के अवसर प्रदान करें। यह 2002 में जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था इसके द्वारा जोड़ा गया था और तब जाके मौलिक कर्तव्य की संख्या जो हो गई 11 हो गई थी। प्रश्न संख्या 21, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें प्रतिस्थापित है? तो यह दोस्तों राज्य के नीति के निदेशक तत्व में इसे शामिल किया गया है और यह दोस्तों भाग 4 में अनुच्छेद 38 से लेके 51 तक है और सत-, इक्यावन तक 17 निदेशक तत्व है। निदेशक तत्व की परिधि क्या है? बहुत विस्तारित है और दोस्तों यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 22, संविधान के 42वें संशोधन के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत राज्य के नीति के निर्देशक तत्व में जोड़ा गया था? तो यह था दोस्तों उद्योग के प्रबंधन में कामगारों की सहभागिता। संविधान का जो 42वां संविधान संशोधन हुआ था उसके द्वारा राज्य के नीति के निर्देशक तत्व में निम्न सिद्धांत जोड़े गए थे। कौन सा? उद्योग के प्रबंधन में कर्मकारों की भागीदारी को सुनिश्चित की जाए अनुच्छेद 431 के माध्यम से, और कानूनी व्यवस्था इस प्रकार काम करे कि न्याय समान अवसर के सिद्धांत पर सुलभ हो और राज्य विशेषतया आर्थिक या किसी अन्य निर्योग्यता के मामले में निःशुल्क कानूनी सहायता की व्यवस्था करे। यह अनुच्छेद उनचालीस ए के माध्यम से। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या, इसके अलावा दोस्तों एक और पॉइंट है, दो पॉइंट, बच्चों को स्वतंत्र एवं गरिमामय वातावरण में स्वस्थ विकास का अवसर प्रदान करना और सुविधा प्रदान की जाए, जो कि अनुच्छेद उनचालीस एफ के माध्यम से इन बातों का उल्लेख किया गया है। साथ ही साथ पर्यावरण का संरक्षण हो तथा उसमें सुधार लाया जाए तथा वनों एवं वन्य जीव की रक्षा की जाए, और इसकी जो है सिफारिश या इसका जो उल्लेख है अनुच्छेद अड़तालीस ए के माध्यम से किया गया है। प्रश्न संख्या 23, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पे कह रहा है कि भारत के संविधान के संदर्भ में राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है वह दोस्तों पूछा गया है कि विधायिका के कृत्यों पर निर्बंध करते हैं, कार्यपालिका के कृत्यों पर निर्बंध करते हैं। तो दोस्तों यह न तो विधायिका के कृत्य पर निर्बंध करेंगे और न ही कार्यपालिका के कृत्यों पर निर्बंध करेंगे। राज्य का जो नीति निर्देशक तत्व जो होता है वह लोक कल्याणकारी राज्य के निर्माण और सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक लोकतंत्र की स्थापना हेतु केंद्र व राज्य सरकार का मार्गदर्शन करते हैं और इन्हें प्राप्त करते ही भारतीय लोकतंत्र वास्तविक अर्थों में वह लोकतंत्र बन सकता है जिसकी कल्पना हमारे संविधान निर्माताओं ने की थी। कब की थी? संविधान के निर्माण करने के समय। और इसका प्रयोग सरकार अपनी नीतियों के निर्धारण में करती है। ये विधायिका का कार्यपालिका से कृत्यों का निर्बंध नहीं करते हैं। प्रश्न संख्या 24, निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारतीय नागरिक के मूल कर्तव्य के विषय में सही है? कौन सा सही है दोस्तों? तो इन कर्तव्यों को प्रवर्तित करने का एक विधायी प्रक्रिया दी गई है और वे विधिक कर्तव्यों के साथ क्या करते हैं? पारस्परिक संबंधित होते हैं। तो दोनों हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों? सही हो जाएगा। संसद ने एक विधायी प्रक्रिया के माध्यम से मूलभूत मूलभूत जो कर्तव्य है उसे उसको लागू किया है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम इसका उदाहरण है, इसका एक एग्जाम्पल है। मौलिक कर्तव्य को कानून के माध्यम से भी लागू किया गया है, जैसे महिलाओं का सम्मान, संवैधानिक कानूनों का पालन करना भारतीय नागरिकों का मूलभूत कर्तव्य है। प्रश्न संख्या 25, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है? सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र को स्थापित करना। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक तत्व भाग 4 के अनुच्छेद 36 से लेकर 51 तक में उल्लिखित है। नीति निदेशक तत्व को स्थापित करने का उद्देश्य सामाजिक व आर्थिक प्रजातंत्र की स्थापना करना है। राजनीतिक प्रजातंत्र को स्थापित करने के लिए मौलिक अधिकारों को संविधान में शामिल किया गया है। प्रश्न संख्या 26, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संबंधन से संबंधित है? तो यह दोस्तों, ये जो आपका इक्यावन है अनुच्छेद, वह भारतीय संविधान का अनुच्छेद इक्यावन जो है वह अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा में अभिवृद्धि, अनुच्छेद 48 क जो है दोस्तों वह पर्यावरण संरक्षण और वन्य जीवों की रक्षा, और अनुच्छेद 43 क जो है वह उद्योगों के प्रबंधन में कामगारों की भागीदारी तथा अनुच्छेद 41 जो है वह कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता जो है वह पाने का अधिकार करने की या देने की बात करता है। प्रश्न संख्या 27, राज्य के नीति निदेशक तत्व के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। अब कौन सा कथन है देखते हैं। कह रहा है कि ये तत्व देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं। दूसरा है दोस्तों, इन तत्वों में अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है, चेंजेबल नहीं है। तो दोनों हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। भारतीय संविधान में सम्मिलित नीति निदेशक तत्व की प्रेरणा 1917 के आयरलैंड के संविधान से ग्रहण की गई है अथवा ली गई है, और ये तत्व देश के सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र की व्याख्या करते हैं।
अनुच्छेद सैंतीस के तहत इन तत्वों में अंतर्विष्ट उपबंध किसी न्यायालय के द्वारा प्रवर्तनीय नहीं है। प्रश्न संख्या 28, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निदेशक तत्वों का सही वर्णन नहीं करता है? दोस्तों निदेशक तत्व राजनीतिक संस्वीकृति रखते हैं, ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। राज्य के जो नीति निदेशक सिद्धांत है उसका वर्णन संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से लेकर 51 तक किया गया है और इसकी प्रेरणा आयरलैंड के संविधान से मिली है अथवा ग्रहण की गई है। इसे न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है, यानी इसे वैधानिक शक्ति जो है वो प्राप्त नहीं है। प्रश्न संख्या 29, भारत के संविधान में अंतर्विष्ट मूल कर्तव्यों के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? कौन सा दोस्तों इसमें स्टेटमेंट सही है? पहला है कि मूल कर्तव्य में रिट अधिकारिता के माध्यम से प्रवर्तित किए जा सकते हैं, तो यह हमारा गलत हो जाएगा। दूसरा है मूल कर्तव्य संविधान के अंगीकरण के समय इसका एक भाग है, सही है। और मूल कर्तव्य स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के यानी कि सिफारिश के संविधान का एक भाग बनी थी। तो यहाँ पे 2 और 3 दोस्तों, तीन और चार, सॉरी सो दोस्तों तीन और चार हमारा सही हो जाएगा। चौथा है कि मूल कर्तव्य केवल भारत के नागरिकों पर ही लागू होते हैं, तो 3 और 4 हमारे यहाँ से सही हो जाएगा। क्या कह रहा है कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति है, इन्हीं के सिफारिश पर अनुशंसा पर संविधान के 42वें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया और इसे संविधान, इसे रूस के संविधान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य की अगर बात करेंगे तो इसे रूस के संविधान से लिया गया है और इसे भाग 4 क में अनुच्छेद 51 क के तहत रखा गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 30, राज्य के नीति के निदेशक तत्व का प्रायोजन क्या है? इसका प्रायोजन है दोस्तों ऐसे सकारात्मक अनुदेश प्रस्तुत करना जो सभी स्तरों पर राज्य नीति का मार्गदर्शन करेंगे। पढ़िए साथियों, यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 36 से 51, हम लोगों इस प्रश्न को, इस टॉपिक को, इस पॉइंट को बार बार पढ़ रहे हैं तो याद हो गया होगा आशा करते हैं। कह रहा है कि 36 से 51 तक राज्य के नीति निर्देशक तत्व शामिल किए गए हैं। भारतीय संविधान के भाग 3 तथा 4 मिलकर संविधान की आत्मा तथा चेतना कहलाते हैं। इन तत्वों में संविधान तथा सामाजिक न्याय के दर्शन का वास्तविक तत्व निहित है। निदेशक तत्व कार्यपालिका और विधायिका के वे तत्व हैं जिनके अनुसार इन्हें अपने अधिकारों का प्रयोग करना होता है। राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य सामूहिक रूप से भारत में आर्थिक एवं सामाजिक लोकतंत्र की रचना करना तथा कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है।
बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 31, अधिकार परीक्षा जिसको रिट कहते हैं, इसे जारी होने के लिए निम्नलिखित दशाओं में से कौन सी आवश्यक है? तो दोस्तों ऑप्शन एक और तीन यहाँ पे सही बता रहा है, तो चलिए इसको इसके बारे में जानते हैं। कार्यालय आवश्यक रूप से सरकारी होना चाहिए और इसे एक संविधि द्वारा अथवा स्वयं संविधान के द्वारा सृजित होना चाहिए, यानी कि निर्माण स्वयं संविधान के द्वारा इसका होना चाहिए। और कार्यालय में ऐसे व्यक्ति के नियोजन में, यानी कि उसको काम पर लगाना, उसमें संविधान द्वारा संविधिक अथवा संविधिक उल्लंघन होता रहा है। अब देखिए दोस्तों, इसमें से कई सारे बातें हैं जिसमें आपको इस बॉक्स में इसके बारे में जानकारी दी गई है, उसे ज़रूर समझेंगे। कह रहा है कि अधिकार परीक्षा जो कि रीट होता है उसको उस व्यक्ति के विरुद्ध जारी किया जाता है जो किसी ऐसे लोक पद पर यानी कि पब्लिक पोस्ट को धारण करता है जिसे धारण करने का अधिकार उसे प्राप्त नहीं है। और इस रीट के द्वारा न्यायालय लोकपद पर किसी व्यक्ति के दावे की वैधता की जांच करता है। यदि उसका दावा निराधार होता है यानी कि नॉट वेल फाउंडेड होता है तो वह उसे पद को निष्कासित कर देता है। इस रीट के माध्यम से किसी लोक पदाधिकारी या लोक पदधारी को अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर जाकर आदेश देने से रोका जाता है। प्रश्न संख्या बत्तीस, थर्टी टू, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा एक नागरिकों का मूल कर्तव्य है? तो दोस्तों राष्ट्र की रक्षा करना और राष्ट्रीय सेवा प्रदान करना। जब ऐसा करने के लिए आह्वान किया जाए यानी कि जब देश को आपकी ज़रूरत हो तो आप देश की सेवा में हाजिर रहें, यह आपका कर्तव्य है। जरूरी नहीं कि एक सैनिक का ही, प्रत्येक नागरिक का कुछ कर्तव्य होता है। मूल कर्तव्य पहले से संविधान में नहीं थे, इन्हें संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया था और यह श्री स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर अनुशंसा पर आंतरिक आपातकालीन की ज़रूरत एवं आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए लाया गया था। भारत के प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आदर्श को हृदय में संजोए रखे और उनका पालन करे। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करे और उसे अक्षुण्ण रखे। देश की रक्षा करे और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करे। भारत के सभी लोगों में समरसता और समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें, जो धर्म, भाषा और प्रदेश या वर्ग पर आधारित सभी भेदभाव से परे हो। ऐसी प्रथा का त्याग करें जो स्त्रियों के सम्मान के विरुद्ध हो, यानी कि उनके सम्मान के विरुद्ध हो। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझे और उसका परिपक्षण करे, परिरक्षण जो है यानी कि उसकी रक्षा करे, देखभाल करे, उसे बचाए, उसे संभाले। प्राकृतिक पर्यावरण की, जिसके अंतर्गत वन, झील, नदी और वन्य जीव हैं, रक्षा करें और उसका संवर्धन करें तथा प्राणी मात्र के प्रति दया की भाव रखे या दया की भावना रखे। वैज्ञानिक दृष्टिकोण, मानववाद और ज्ञानार्जन तथा सुधार की भावना का विकास करे। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखे और हिंसा से दूर रहे। इसके अलावा व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियों के सही क्षेत्र उसका उत्कर्षण की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें, जिससे राष्ट्र निरंतर जो है यानी कि लगातार बढ़ते हुए प्रयत्न और उपलब्धि की नई ऊंचाइयों को छू ले। यदि माता पिता या संरक्षक है, यदि माता पिता का संरक्षक है, है ना, तो छः वर्ष से चौदह वर्ष तक की जो आयु के बच्चे होंगे वो जो या जो उनके शरणार्थी होंगे, है ना, यथास्थिति बालक या प्रतिपाल के लिए शिक्षा की अवसर उन्हें प्रदान जरूर करें। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तैंतीस, सीएम सुपर गैलेक्सी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना, इसमें से कौन सा एक सही है? तो दोस्तों यह क्या है, एक बड़ा सैन्य परिवहन विमान है। C five M super Galaxy एक बड़ा सैन्य परिवहन विमान है। भारत के संविधान के अधीन नागरिकों के लिए निम्नलिखित में से कौन सा एक मूल कर्तव्य है? तो दोस्तों राष्ट्र की रक्षा करना तथा राष्ट्रीय सेवा प्रदान करना, जब भी इस हेतु आह्वान किया जाए यानी कि आपको याद किया जाए, आपको बुलाया जाए। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर अथवा सिफारिश पर संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया और इसे रूस के संविधान से लिया गया है। इसे भाग चार में अनुच्छेद इक्यावन क जिसके तहत रखा गया और मौलिक कर्तव्यों की संख्या क्या हो गई, ग्यारह है। अभी जब बिरासीवां संविधान संशोधन 2002 हुआ था, ठीक है, उसके द्वारा। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत के संविधान में यथा प्रतिष्ठित राज्य के नीति के निदेशक तत्वों का भाग नहीं था? तो दोस्तों सामान्य न्याय और निःशुल्क और विधिक सहायता जो है वह इसका भाग था। इसके अलावा राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों और स्थानों को वस्तुओं का संरक्षण करना यह इसका हिस्सा था और न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करना, लेकिन स्वीय विधि यानी कि पर्सनल लॉ का संरक्षण करना इसका भाग नहीं था, तो हमारा सी इसका सही आंसर होगा। भारतीय संविधान के भाग चार में अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक जो है वह rajya ke niti nirdeshak tatva का वर्णन किया गया है। इसे आयरलैंड के संविधान से लिया गया है अथवा ग्रहण किया गया है। अनुच्छेद उनचालीस क में वर्णित सभी को समान न्याय एवं कमजोर वर्ग को निःशुल्क विधिक सहायता की व्यवस्था राज्य करे। अनुच्छेद उनचास में राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों एवं स्थलों के संरक्षण की बात की गई है। अनुच्छेद पचास के तहत कार्यपालिका का न्यायपालिका से पृथक्करण एक नीति निर्देशक तत्व है और पर्सनल लॉ जो है वह संरक्षण नीति निर्देशक तत्व का भाग नहीं है। प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स, किसकी अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया था? तो यह दोस्तों स्वर्ण सिंह समिति थी जो कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा मूल कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया। इसे स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर सम्मिलित किया गया था। प्रश्न संख्या सैंतीस, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। संविधान के भाग चार में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्व से संबंधित प्रावधान भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पर लागू होते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है कि कौन सा इसमें से सही है। जम्मू कश्मीर के मामले में संसद राज्य सरकार की सलाह से संघ सूची और समवर्ती सूची के उन्हीं विषय पर कानून बना सकेगा जिसका अधिनियम पत्र में उल्लिखित है। तो यह हमारा ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। संविधान के भाग चार में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्व इसके प्रावधान जम्मू कश्मीर राज्य पर लागू नहीं होते हैं। संसद जम्मू कश्मीर के मामले में संघ सूची एवं समवर्ती सूची के उन्हीं विषयों पर कानून बना सकेगी जिनका अधिनियम पत्र में उल्लेखित है। इसके अतिरिक्त विषयों पर कानून बनाने के लिए उस राज्य के विधानसभा में अनुमति क्या है, आवश्यक है। बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या थर्टी एट। अड़तीस नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से या निम्न में से कौन सा कौन एक राज्य के नीति के निदेशक तत्व शामिल है और राज्य यह सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा कि जीविकोपार्जन हेतु पर्याप्त साधनों का समान अधिकार है। दोस्तों संविधान में मूल अधिकारों के तहत समता के अधिकार के अंतर्गत अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता उन्मूलन का प्रावधान किया गया है, यानी कि छुआछूत भेदभाव। निम्न में से कौन से राज्य के नीति निर्देशक तत्व में शामिल है? तो कौन है दोस्तों?
यह है आपका मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपयोग होने पर इसे प्रतिबंधित करता है, इसका प्रति प्रतिप्रयोग जो है उस पर रोक लगाता है। तो दो नंबर ऑप्शन हमारा सही है। पहला जो है ऑप्शन नंबर एक जो है वो मानव का दुर्व्यापार और बलात्श्रम है जो है वह मौलिक अधिकार के तहत इसका जिक्र किया गया है। नीति निदेशक तत्व के अंतर्गत अनुच्छेद सैंतालीस के तहत मादक पेय और स्वास्थ्य के लिए हानिकारक औषधियों के औषधीय प्रयोजनों से भिन्न उपभोग का प्रतिषेध किया गया है और मानव का जो दुर्व्यापार है या दुर्व्यवहार है, बलात्श्रम, इसका प्रतिषेध मूल अधिकारों के अंतर्गत अनुच्छेद तेईस वन के तहत, अनुच्छेद तेईस के सेक्शन एक के तहत किया गया है। प्रश्न संख्या चालीस, मौलिक अधिकारों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिया गया है। तो दोस्तों पहला और दूसरा आंसर में बता रहा है सही है, जैसा कि दिया रखा है कि मौलिक अधिकार सभी भारतीयों के लिए नागरिक अधिकार सुनिश्चित करते हैं और सरकार को व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अतिक्रमण करने से रोकने के साथ साथ नागरिकों के अधिकारों की समाज द्वारा अतिक्रमण से रक्षा करने का दायित्व भी राज्य पर डालते हैं। इसके अलावा ऑप्शन नंबर दो में है कि मौलिक अधिकार संपूर्ण नहीं होते हैं तथा वे सार्वजनिक हितों की रक्षा के लिए आवश्यक उचित प्रतिबंधों के अधीन होते हैं। तो हमारा दो नंबर ऑप्शन भी दोस्तों सही हो जाएगा। 1950 में लागू किए गए भारतीय संविधान में नागरिकों को केवल मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया था। भारतीय संविधान में 1976 में व्यापक संशोधन करते समय मूल कर्तव्यों का समावेशन किया गया था, न कि मौलिक अधिकारों का। स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा के आधार पर बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा अनुच्छेद इक्यावन सेक्शन क संविधान में जोड़ा गया तथा संविधान में दस मौलिक कर्तव्य शामिल हो गए। प्रश्न संख्या इकतालीस, rajya ke niti nirdeshak tatva के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? कौन सा दोस्तों इसमें गलत है? अब देखिए, राज्य का जो नीति निदेशक तत्व है वह भारत को सामूहिक रूप से सामूहिक रूप से आर्थिक एवं सामाजिक लोकतंत्र की रचना तथा कल्याणकारी राज्य की स्थापना करने की सिफारिश करते हैं। ये सामान्यतः निर्देश हैं तथा मात्र नैतिक अधिकार रखते हैं। अनुच्छेद सैंतीस के अनुसार ये तत्व किसी न्यायालय द्वारा या किसी न्यायालय लागू नहीं करवाए जा सकते हैं। प्रश्न संख्या बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा इसमें से सही है?
आंसर के अनुसार ऑप्शन एक और दो सही बता रहा है। तो चलिए इसे पढ़ते हैं। राज्य का जो नीति के निदेशक तत्व है वह भारत में सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देने के लिए है। दूसरा दोस्तों, भारत के संविधान के भाग तीन में प्रतिस्थापित मूल अधिकार आमतौर पर यथोचित निर्बंधों के अधीन होते हैं। तो दो ऑप्शन हमारा शुरू का सही हो रहा है। इसके बारे में दिया हुआ है कि नीति निदेशक तत्व है, इसका उद्देश्य एक जन कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है या स्थापना करता है। मूल अधिकार यथोचित निर्बंधनों के अधीन है तथा आपातकाल में कुछ मूल अधिकार पर रोक लगाई जा सकती है। विश्व में अनेक देश हैं जो गैर धर्मनिरपेक्ष है, जैसे कि अफगानिस्तान, ब्रुनेई, इजराइल इत्यादि। प्रश्न संख्या तैंतालीस, भारत के संविधान के प्रावधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो दोस्तों, राष्ट्रध्वज का सम्मान करना, राष्ट्र की प्रतिरक्षा करना और अपने बच्चों को शिक्षा प्रदान करना, यह आपका मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आता है। लेकिन ग्राम एवं कुटीर उद्योग को प्रोत्साहित करना यह मौलिक मौलिक जो है कर्तव्य का भाग नहीं है। तो ऑप्शन डी हमारा यहाँ से सही हो जाएगा। सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा अथवा सिफारिश पर संविधान का जो बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, इसके द्वारा मौलिक कर्तव्य को संविधान में जोड़ा गया था और इसे रूस के संविधान से लिया गया है। इस यह टॉपिक कई बार आ चुका है और आपको याद भी हो गया होगा। इसे भाग चार के क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत रखा गया है। मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है, जो इस प्रकार है। कितने मौलिक कर्तव्य है? ग्यारह है। अब देखिए कौन कौन से हैं। तो प्रत्येक नागरिक का यह कर्तव्य होगा कि वह संविधान का पालन करे और उसके आदर्शों, संस्थाओं, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान का आदर करे। सही है। तो पहला यह मौलिक कर्तव्य है। दूसरा है, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय आंदोलन को प्रेरित करने वाले जो उच्च आदर्श हैं उसको हृदय में संजोए रखें और उनका पालन करें। तीसरा दोस्तों है कि भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करें और उसे अक्षुण्ण रखें। चौथा मूल कर्तव्य की अगर हम बात करें तो देश की रक्षा करें। पांचवा दोस्तों, भारत के सभी लोगों में समरसता यानी कि भावना एक हो, समान भ्रातृत्व की भावना का निर्माण करें। छठा दोस्तों, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझें और उसका निर्माण करें। सातवां दोस्तों की प्राकृतिक पर्यावरण की रक्षा और उसका संवर्धन करें। आठवां, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञानार्जन की भावना का विकास करें। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें। दसवां है, व्यक्तिगत एवं सामूहिक गतिविधियों के सभी क्षेत्रों में उत्कर्ष की ओर बढ़ने का सतत प्रयास करें।
ग्यारहवां दोस्तों अंतिम, माता पिता या संरक्षक जो भी अभिभावक है उसके संदर्भ में बात कर रहा है कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों हेतु प्राथमिक शिक्षा प्रदान करना, यह छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जो कि 2002 में किया गया था उसके तहत किया गया है और ये इसके द्वारा मौलिक कर्तव्य जो है बढ़कर 11 हो गया। मैंने पिछले जो पॉइंट में बताया था उसमें मेरे मुख से शायद गलती हो गया, बयालीस एटी टू लिख गया था, है ना, बेरासीमा लिखा था, तो बेरासीमा ना हो के यहाँ क्या हुआ, छियासीमा, 2002। प्रश्न संख्या 44, शिक्षा का अधिकार भारत के संविधान में मूल अधिकारों में किस संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है? तो शिक्षा का अधिकार जो छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम हुआ था 2002, उसी के तहत जोड़ा गया था और उसके बाद जो है वह कितना हो गया, 11 हो गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है संविधान, संविधान छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002 हुआ था ना, उसमें भारत के संविधान में अंतः स्थापित अनुच्छेद 21 का ऐसे ढंग से जैसा कि राज्य कानून द्वारा निर्धारित करता है, मौलिक अधिकारों के रूप में 6 से 14 वर्ष के आयु समूह में सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करता है। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा आरटीई अधिनियम 2009 में बच्चों का अधिकार है, जो अनुच्छेद 21 क के तहत परिणामी विधान का प्रतिनिधित्व करता है। इसका अर्थ है कि औपचारिक स्कूल जो कतिपय अनिवार्य मापदंडों और मानकों को पूरा करता है में संतोषजनक और एक समान गुणवत्ता वाली पूर्णकालिक प्रारंभिक शिक्षा के लिए प्रत्येक बच्चे का अधिकार है। प्रश्न संख्या 45, भारतीय संविधान में rajya ke niti nirdeshak tatva की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? दोस्तों इसे आयरलैंड के संविधान से अधिग्रहित किया गया है अथवा ग्रहण किया गया है। भारतीय संविधान में rajya ke niti nirdeshak tatva की संकल्पना आयरलैंड के संविधान पर आधारित है और भारतीय संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से लेकर 51 तक में इसे उल्लिखित किया गया है अथवा उपबंधित किया गया है। प्रश्न संख्या 46, निम्नलिखित में से कौन एक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का उद्देश्य नहीं है? तो दोस्तों एक धार्मिक राज्य की स्थापना करना इसका उद्देश्य नहीं है, बल्कि एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है, एक सामाजिक आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करना है, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की स्थापना करना है। भारतीय संविधान के भाग 4 में अनुच्छेद 36 से 51 तक में राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत का जिक्र किया गया है, वर्णन किया गया है अथवा उल्लेख किया गया है और इन सिद्धांतों के माध्यम से सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र एवं कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना, न कि धार्मिक राज्य की स्थापना करना है।
प्रश्न संख्या सैंतालीस, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा के संबंधन से संबंधित है? तो यह दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन है। भारत के नीति निर्देशक सिद्धांत का वर्णन संविधान के भाग चार में छत्तीस से इक्यावन तक में किया गया है। अनुच्छेद इक्यावन में अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा के संबंधन से संबंधित बात कही गई है। अनुच्छेद इकतालीस काम, शिक्षा, लोक सहायता पाने का अधिकार रखता है। अनुच्छेद तैंतालीस का जो है वह उद्योग के प्रबंध में कर्मकारों के भाग लेने का अधिकार है। और अनुच्छेद अड़तालीस का जो है वह पर्यावरण संरक्षण का अधिकार प्रदान करता है या पर्यावरण संरक्षण का इसके द्वारा उल्लेख किया गया होता है। प्रश्न संख्या अड़तालीस, भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के किस भाग में दिया गया है? तो यह भाग चार क के तहत इसका उल्लेख किया गया है अथवा इसका जिक्र किया गया है। भारत के नागरिकों के मूल कर्तव्यों का विवरण संविधान के भाग चार क में अनुच्छेद इक्यावन क के तहत दिया गया है। मूल कर्तव्यों को रूस के संविधान से लिया गया है और इसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा संविधान में जोड़ा गया है। प्रश्न संख्या उनचास, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित निम्नलिखित में से कौन सा कथन यहाँ पे सही नहीं है? अब इसमें कौन सा गलत है दोस्तों? यहाँ पे पहला ऑप्शन जो कि दिया गया है कि मौलिक कर्तव्य को परमादेश के द्वारा प्रभावी नहीं बनाया जा सकता है। भारतीय संविधान में पांच प्रकार के रिट की व्यवस्था की गई है, जिसमें से एक परमादेश ने एक परमादेश है। यह रिट न्यायालय के द्वारा उस समय जारी किया जाता है जब कोई अधिकारी अपने भविष्य से इसे इनकार करता है और जिसके लिए कोई अन्य विधिक उपचार प्राप्त न हो। प्रश्न संख्या पचास, निम्न में से कौन भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक कर्तव्य में सम्मिलित नहीं है? मौलिक कर्तव्य की बात कर रहा है कि उसमें कौन इंक्लूड नहीं है, तो ग्राम पंचायतों गठन में सहायता करना, यह इससे संबंधित नहीं है। देश की रक्षा करना एवं राष्ट्र की सेवा करना, इसका संबंध मौलिक कर्तव्य से है। हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा है, इसके महत्व को समझना और उसका परिरक्षण करना, तो यह भी है साथियों। और सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखना एवं हिंसा से दूर रहना, ऑप्शन नंबर सी हमारा क्या हो जाएगा, इससे संबंधित नहीं है और वही हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखिए कह रहा है कि ग्राम पंचायत के गठन में सहायता करना भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल कर्तव्य नहीं है और ग्राम पंचायत के गठन से संबंधित प्रावधान संविधान के नीति निर्देशक तत्व में अनुच्छेद 40 में किया गया है। देश की रक्षा करना एवं राष्ट्र की सेवा करना वह अनुच्छेद इक्यावन क के तहत सब सेक्शन घ में है और हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा के महत्व को समझना और उसका परिरक्षण करना अनुच्छेद इक्यावन क च में है। और सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित एवं सुरक्षित रखना एवं हिंसा को दूर करना या रखना इक्यावन क के सब सेक्शन झ के तहत मूल कर्तव्य में शामिल है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या इक्यावन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व भारतीय संविधान के भाग चार ए में मूल कर्तव्य में वर्णित नहीं है? तो दोस्तों यहाँ ऑप्शन नंबर सी जो है अपने माता पिता और गुरुओं का आदर करना, ये इसके अंतर्गत नहीं है। ये तो आपका क्या बोलते हैं, एक आपके संस्कार पे डिपेंड करता है ना, अपने माता पिता और गुरुओं की आदर करना, ये नैतिक शिक्षा का पार्ट है, ठीक है। राष्ट्रीय ध्वज का आदर करना, भारतीय भारत के संविधान, भारत के सभी लोगों के मध्य जो भाईचारे हैं उसके भाव को विकसित करना और साथ ही साथ हमारी समग्र संस्कृति की मूल्यवान धरोहर उसकी रक्षा करना। तो हमारा सी जो है वह यहाँ से राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला चैप्टर है साथियों चैप्टर नंबर पाँच, जो कि संघीय कार्यपालिका से संबंधित है, उसे हम अगले वीडियो में कंप्लीट करेंगे। अभी साथियों यह चैप्टर नंबर चार कंप्लीट हुआ। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको बहुत ही सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और प्रश्न जब बार-बार आपके सामने से गुजरेंगे तो आपको याद हो जाएगा। polity के यहाँ पे कंप्लीट क्लास पर डे के हिसाब से चलेगी और एक प्रत्येक दिन एक चैप्टर वहाँ यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। पिछले तीन से चार दिन या पाँच दिन से वीडियो अपलोड नहीं हो रहा था, तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ, क्योंकि स्वास्थ्य संबंधी परेशानी से मैं थोड़ा सा परेशान था, ठीक है। स्वास्थ्य संबंधी मेरे पास बहुत सारी परेशानियाँ थी खुद की और फैमिली मेम्बर की, तो इसके कारण मैं वीडियो बना नहीं पा रहा था और बोलने में जो है वह गले में थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, जिस कारण से उच्चारण नहीं हो पा रहा था, तो मैं वीडियो बन नहीं बना पा रहा था, तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। आप कंटिन्यू इस चैनल के माध्यम से जुड़े रहेंगे। प्रत्येक दिन एक polity की क्लास होगी, साथ ही साथ एक से दो सेट प्रैक्टिस भी आपको यहाँ पे डेली हिसाब से, डेली वाइज हिसाब से आपको यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आप अभी तक इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, इस वीडियो को लाइक करेंगे और अपने दोस्तों के माध्यम से या अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। Thank you so much आप सभी दोस्तों का।